Hello students, welcome to our channel Padho India. In this video we will do class 4 worksheet number 24 of SST subject. We will take chapter 10 Games of India. Let us start solving the worksheet. Question number 1. Dear children, all of us like to play games. प्यारे बच्चों, हम सभी को खेल खेलना पसंद है। People play different games as per their interest and choice. सभी लोग अपनी पसंद के अनुसार खेल खेलते हैं। Let's explore some games today. आज गेम के विषय में कुछ बात करते हैं। First part, name a few games which you like to play. कुछ ऐसे खेलों के नाम लिखो जिन्हें खेलना आप पसंद करते हैं। ऐसे खेलों के नाम लिखते हैं क्रिकेट, बैडमिंटन, कबड्डी, खो खो, पकड़म पकड़ाई और स्टापू। सेकंड पार्ट देखिए, why do people like to play games, give two reasons. लोग खेल खेलना क्यों पसंद करते हैं, आप कोई दो कारण बताएं। आंसर लिखते हैं, people like to play games because लोग खेल खेलना पसंद करते हैं क्योंकि दे फील हैप्पी, उन्हें इसमें खुशी मिलती है, they remain fit and healthy, इससे वे स्वस्थ रहते हैं। आगे देखते हैं question number two, some games are played indoors and some are played outdoors. कुछ खेल घर के अंदर खेले जाते हैं और कुछ खेल घर के बाहर खेले जाते हैं। फर्स्ट पार्ट देखिए, enlist any three indoor games which you play with your family and friends. ऐसे तीन इंडोर गेम्स के नाम लिखिए जिन्हें आप अपनी फैमिली और दोस्तों के साथ में घर के अंदर खेल सकते हैं। तो ऐसे खेल हैं chess, ludo and antakshari. Second part देखिए, which games do you like more, indoor और आउटडोर, वाई। आपको इंडोर गेम्स पसंद है या आउटडोर गेम्स पसंद है और क्यों? मैं इसका उत्तर लिखता हूँ, I like indoor games because we need not to go anywhere. मुझे इंडोर गेम्स पसंद है क्योंकि इन्हें खेलने के लिए हमें बाहर कहीं नहीं जाना पड़ता। We can play these games even if it rains outside. और अगर बाहर बारिश भी हो रही हो या धूप भी हो तो भी हम इन खेल को अपने घर के अंदर खेल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number three, some games are played between two members and some between two teams. कुछ खेल ऐसे होते हैं जो केवल दो खिलाड़ी खेल सकते हैं और कुछ खेल ऐसे भी होते हैं जिन्हें खेलने के लिए दो टीम की आवश्यकता होती है। अब इस फिगर में देखिए, कुछ गेम के चित्र बने हुए हैं, आपको उन्हें पहचान करके उनके नाम लिखने हैं। पहला है हॉकी, दूसरा है चेस यानी शतरंज, तीसरा है वॉलीबॉल और चौथा है क्रिकेट। अब इसका सेकंड पार्ट देखिए, pick any one of the above team games, write its rules and importance. अब आपको इस चित्र में से किसी एक खेल के चित्र को ले लेना है और आपको उसके बारे में लिखना है। चलिए हम लिखते हैं क्रिकेट के रूल्स।
In this game there are two teams. इस खेल में दो टीम होती हैं। Each team has 11 players. हर टीम में 11 खिलाड़ी होते हैं। One team bats and the other team bowls. एक टीम बैटिंग करती है और दूसरी टीम बॉलिंग करती है। Batting team makes runs. Batting करने वाली टीम रन बनाती है। The other team also gets chance to make runs. दूसरी टीम को भी रन बनाने का मौका मिलता है। वो तब मिलता है जब पहली टीम यानी बैटिंग करने वाली टीम आउट हो चुकी होती है। Team having more runs wins. और जिस टीम के ज़्यादा रन बन जाते हैं वह खेल जीत जाती है। क्वेश्चन नंबर 4 का फर्स्ट पार्ट देखिए। Write the name of our national game. हमारे राष्ट्रीय खेल का नाम लिखो। हमारा नेशनल गेम है हॉकी। सेकंड पार्ट देखिए, is it a team game और अ टू प्लेयर टीम। क्या यह टीम खेल है या फिर दो खिलाड़ियों वाला खेल है? तो बच्चों यह एक टीम गेम है। It is a team game. इसमें दो टीम खेलती हैं। अब एक क्रियाकलाप देखिए, आपके टीचर ने आपसे कहा है कि आपको एक अपना गेम बनाना है और आपको उसके खुद से ही रूल्स भी बनाने हैं। तो बच्चों हमने एक ऐसा गेम बनाया है। इसमें क्या करना होता है, पहले स्टापू लेकर आपको एक नंबर खाने में डालना होता है, फिर पैरों से खिसकाकर उसे दो नंबर में पहुंचाना होता है, फिर तीन नंबर में, फिर चार नंबर के खाने में स्टापू को पहुंचाएंगे आप अपने पैरों से, फिर पाँच नंबर में, फिर छः नंबर पे और फिर उस टापू को बाहर ले आएंगे। अगर इस खेल के दौरान स्टापू यहाँ पर पड़ता है या आपका पैर इस लाइन पे पड़ता है या किसी बाउंड्री पे पड़ता है तो आप आउट माने जाएंगे और फिर अगले खिलाड़ी को खेलने का मौका मिलेगा। बच्चों यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है और सब्जेक्ट की वर्कशीट के आंसर्स के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.